आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे फरवरी 10 को यहां पर Nifty में क्या हुआ। बुल्स का प्रेशर बहुत ज्यादा था और आज EXPIRY भी थी, जैसी एक्सपेक्टेड नहीं थी उसके टोटली अपोजिट EXPIRY हुई है। कल फरवरी 11 को क्या होगा, आइए विश्लेषण करते हैं स्टॉक मार्केट की आपके लिए latest update at one single place. सबसे पहला कारण आज के बुल फेज का, ओएनजीसी ने तकड़ी उछाल दिखाई है। बड़ा हैवीवेट काउंटर है ओएनजीसी। अगर 3% की उछाल दिखाता है तो सेंसेक्स अपने उच्चतम स्तर पर ही रहेगा दिन भर। तो हुआ भी वही, सुबह से मॉर्निंग में गैप अप खुला और फिर उसने बहुत जल्दी नेगेटिव व्यू में आ गया। 10 बजे ही नेगेटिव व्यू में आ गया था। लग रहा था मार्केट थोड़ा नीचे जाएगा क्योंकि आज EXPIRY भी थी। और यहां के बाद जो उसने मेंटेन रखा यहां पर, ये तो पूरा ऑपरेटर गेम था आज, जिसमें इनको EXPIRY यहां पर 17,600 के ऊपर करनी थी, तो इसीलिए उन्होंने WEEKLY EXPIRY 17,605 के ऊपर ही रखी है। ओएनजीसी सबसे पहला काउंटर 3.6% ऊपर किया है इसको। टाटा स्टील 2% का उछाल रखा है। वहीं पर रिलायंस इंडस्ट्रीज ने थोड़ा सा अपोजिट असर दिखाया है आज मार्केट में। उम्मीद लगाई जा रही थी रिलायंस इंडस्ट्रीज एक जंप दिखाएगा, बट रिलायंस इंडस्ट्रीज का जंप नहीं आया, बल्कि रिलायंस इंडस्ट्रीज ने डिप दिखाया है। तो आइए चलकर देखते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज का एक घंटे का चार्ट अगर देखें तो ये पहली कैंडल में ही इसने नेगेटिव व्यू बनाना शुरू कर दिया। देखिए बहुत बड़ी कैंडल बनी है, बहुत रेड बनी थी। उसके बाद सारा दिन इसने इसी कैंडल के बीच में कारोबार किया है, तो ना ज्यादा ऊपर ना ज्यादा नीचे, एक रेंज बाउंड एक्टिविटी में काम किया है जो पहले एक घंटे में रेंज बाउंड बनी थी। ओएनजीसी का अगर आवरली चार्ट पर देखेंगे तो इसने अपना सुबह के रेंज में काम करना शुरू किया था, बट शाम को जाते जाते रेंज के अपर हिस्से में गया है, जो कि बहुत बड़ी ग्रीन कैंडल बनाई है डेली चार्ट के बेसिस पर। तो बहुत अच्छा मोमेंटम है ओएनजीसी में वॉल्यूम के साथ बढ़ना। तो दोनों स्टॉक ने यहां पर स्टॉक का मोमेंटम ऊपर के लिए रखा है। दूसरा कारण आज की चढ़त का, आईटी फिर से पॉजिटिव रहा है। यहां पर आईटी का इंडिकेशन हो रहा है कि एफआईआई कुछ हिस्सा अपने पास खरीद रहे हैं जो कि आईटी में निवेश कर रहे हैं। टीसीएस को देखिए 0.23%, इंफोसिस फिर से 1.8% आज मॉर्निंग से ही इसका पॉजिटिव रुख था। पहले 4 घंटे में काफी स्टेबल जोन, उसके 3 घंटे के बाद वॉल्यूम के साथ ऊपर ब्रेकआउट देना एक बुल साइन का इंडिकेट कर रहा है। यहां पर विप्रो को देखें तो विप्रो ने 0.8% के आसपास यहां पर कारोबार किया है और बाद के 1 घंटे में काफी तगड़ी मोमेंटम आई है। सेम केस अगर एचसीएल टेक का देखें तो बाद के 3 घंटे में 4 घंटे में काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम बनाया है यहां पर आईटी स्टॉक्स ने, जिसकी वजह से आज Nifty 17,600 के ऊपर बंद हुआ है।
बैंकिंग सेक्टर का फिर से पॉजिटिव व्यू चलता रहा है। इंटरेस्टिंग होगा कब तक ये पॉजिटिव व्यू चलेगा, बट सारे बैंक, प्राइवेट सेक्टर बैंक को देखिए, सब के सब पॉजिटिव बन रहे हैं। यहां पर आपका Nifty बैंक करीब एक प्रतिशत ऊपर चढ़कर कारोबार किया है और सारी बढ़ावत जो आई थी वो मॉर्निंग हाफ में थी। तो आज हुआ क्या, मॉर्निंग हाफ में बैंक सेक्टर्स ने ऊपर उछाला, सेकंड हाफ में IT और आपके स्पेसिफिक ओएनजीसी स्टॉक्स जैसे ने ऊपर उछाला, जिसकी वजह से मार्केट ऑलमोस्ट पिछले तीन घंटों के अंदर फ्लैट रहा था यहां पर, क्योंकि सुबह का पुश धीरे धीरे डिजल आउट होने लगा बैंक का, बट वो पुश फिर कंटिन्यू किया IT के सेक्टर्स ने। अब अगर इंडिविजुअल स्टॉक्स को देखा जाए, यहां पर एचडीएफसी बैंक काफी अच्छा मोमेंटम रहा पहले पांच घंटे में, उसके बाद थोड़ा सा फिजल डाउन हुआ है। सेम केस आईसीआईसीआई बैंक, बाद के तीन घंटे में ज्यादा वॉल्यूम नहीं था आज इसमें। कोटक बैंक एक दशमलव सात प्रतिशत, इसमें भी मॉर्निंग में काफी तगड़ा वॉल्यूम आया और ऊपर की तरफ को स्टॉक गया है। इंडसइंड बैंक पॉइंट फाइव परसेंट, तो सारे बैंक ऑलमोस्ट सेम ट्रेड दिखाए हैं, पॉजिटिव टेरिटरी में जाकर बंद हुए हैं, जिसकी वजह से Nifty को भी अच्छा पुश मिला है। देखिए इन्फ्लेशन का डाटा, जैसा हम आपको बोल रहे हैं, यूके का इन्फ्लेशन का डाटा टेस्को के मैनेजर ने बताया है, उनके जो सीईओ हैं उन्होंने कहा है कि आने वाले दो महीने के अंदर पांच परसेंट का जंप होगा फूड इन्फ्लेशन में यूके में, और यूएस का इन्फ्लेशन डाटा चालीस साल का सबसे ज्यादा इन्फ्लेशन है अभी यहां पर, जो कि फेड के ऊपर प्रेशर लगाएगा स्टॉक को, मार्केट को कंट्रोल करने के लिए उनका इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे। अगर आज का भाव देखें तो देखिए आज डाउ जोन करीब पॉइंट एट परसेंट गिरा हुआ है, गैप के साथ खुला नीचे, पर उसके बाद थोड़ा इसने मेंटेन किया ऊपर जाने का, और पर फिर, फिर से चौदह हजार तीन सौ बहत्तर के आसपास स्टेबल हो चुका है। मार्केट ऑलरेडी खुल चुका है यहां पर यूएस का इस टाइम पर। जेरोम पॉवेल जी ने क्लियर कर दिया है चार हफ्ते के अंदर वो इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे। अब क्वांटम कितना बढ़ाएंगे और क्या होगी उनकी टोन, वो एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर रहेगा। हमारे फाइनेंस मिनिस्टर श्री निर्मला सीतारमन जी ने भी बहुत अच्छा बजट प्रस्तुत किया था, जिसकी वजह से मार्केट ने पुश किया है। बट अब now we are back to the square कि क्या यूएस की प्रक्रिया होगी और इसके चलते हुए यहां पर क्या काम हो सकता है आगे। <coughs> क्षमा चाहेंगे। Nifty क्या यहां से ऊपर जाएगा, क्या यहां से नीचे जाएगा? फरवरी दस का एनालिसिस कर रहे हैं। अगर नीचे गिरने शुरू होता है तो कहां पर मिलेगी सपोर्ट Nifty को, और अगर ये ऊपर चलना शुरू करे तो क्या होंगे रेजिस्टेंस बुल्स के लिए। आइए चलकर इसका एनालिसिस करते हैं टेक्निकल Option चेन के माध्यम से। उससे पहले रुपए का देखें तो रुपया चौहत्तर रुपए चौरासी पैसे था कल बंद होते हुए, आज पिछहत्तर रुपए ग्यारह पैसे है। तो यहां पर करीब करीब सत्ताईस पैसे की गिरावट आई है रुपए में, तो ये एक नेगेटिव साइन होगा। कल मार्केट गैप डाउन खुलने की उम्मीद होगी हमारे हिसाब से। यहां पर एफआईआई की सेलिंग अभी भी चल रही है, उन्होंने की सपोर्ट लेवल तोड़ दिए हैं। आज भी उन्होंने ऑलमोस्ट एक हजार सात सौ करोड़ की सेलिंग की है दस फरवरी को। तो देखिए ये जो बाइंग हुई है और जो Nifty का एक्टिविटी अप हुई है, ये सिर्फ और सिर्फ डीआईआई की बाइंग की वजह से हुई है, क्योंकि उन्होंने स्टॉक को ऊपर रखना था आज। चौथा कारण हम आपको बता रहे हैं, weak hands might get squeezed and you might get a big fall into the market जब इस तरह का प्रेशर आता है। हमारा चैलेंज है 4 लाख से 6 लाख बनाना 60 दिन के अंदर, उसके लिए हमारा 50% टारगेट ऑलरेडी अचीव हो गया है और फरवरी एंड में आपको पूरा विश्लेषण जरूर बताएंगे। आज नुकसान रहा 11,900 रुपए, 12,000 के आसपास का आज हमारा नुकसान रहा है यहां पर इंट्राडे ट्रेडिंग में। एसजीएक्स Nifty 17,551 के आसपास ट्रेड कर रहा है। आइए जरा चलकर अब Nifty का टेक्निकल एनालिसिस करते हैं। तो Nifty का हम पहले एक घंटे का चार्ट देखते हैं। जैसा हमने बताया मॉर्निंग से ही इसने मोमेंटम बना के रखा था, ये काफी अच्छा मोमेंटम बनाया इसने पहली बार, जो कि फाइनेंस सेक्टर्स ने इसको पुश किया। उसके बाद फाइनेंस सेक्टर गिरने लगे, बट IT और ओएनजीसी ने इसको सपोर्ट किया ताकि ये 17,600 के आसपास यहां पर बंद हुआ है अपने क्लोजिंग पोजीशन के बेसिस पर अगर हम बात कर रहे हैं तो। तो ये पोजीशन हमारे हिसाब से अच्छी बन रही है इस स्टॉक के रेफरेंस में। अगर हम यहां पर बात करें, जैसा हमने कल आपको चार्ट पर बताया था, अभी भी वही सपोर्ट और रेजिस्टेंस है। 17,800 के आसपास एक रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा और 17,335 के आसपास एक सपोर्ट की तरह से काम करेगा। ये बिल्कुल बीचों बीच है। आज के डाटा के अकॉर्डिंगली अब लग रहा है कि शायद ये 17,600 फिर से नहीं पहुंच पाएगा या पहुंचेगा तो वहां पर रेजिस्टेंस रहेगा अब इसको और वहां से थोड़ा सा नीचे आएगा। तो आज के लिए हम यहां पर इसकी पोजीशन थोड़ी सी नीचे की तरफ को कर देते हैं। 17,630 के आसपास का रेजिस्टेंस मान के चलिए कल के लिए और 17,335 का एक सपोर्ट मान के चलिएगा आप यहां पर। अगर आपको इंटरमीडिएट सपोर्ट देखना है यहां पर तो हमारे हिसाब से आपके लिए, क्योंकि नीचे का लेवल काफी नीचे है, इतना ज्यादा शायद एक दिन में नहीं गिरेगा, तो आज का जो लो बना है 17,430, उसको एक इंटरमीडिएट सपोर्ट की तरह से अपने चार्ट पर मार्क करके रख लीजिए, ये आपके काम आएगा वहां पर अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं Nifty फ्यूचर एंड ऑप्शन में। अगर हम बात करें यहां पर ऑप्शन इसका बुलिंजर बैंड के बेसिस पर, बैंड के मीन से टच कर दिया है यहां पर, तो बैंड का जो डायरेक्शन है अब नीचे की तरफ को आ रहा है। उम्मीद लगाई जाएगी कि यहां से नीचे की तरफ को आके सबसे पहले 17,335 को टच करने की कोशिश करेगा और अगर वहां पर नीचे गिरा तो उसके बाद में बुलिंजर बैंड के बेसिस पर 16,800 के आसपास इसका सपोर्ट बन रहा है। अगला सुपर ट्रेंड अभी भी सेल सिग्नल मेंटेन किया हुआ है और यहां पर आरएसआई का लेवल 50 जो कि एक न्यूट्रल जोन कह सकते हैं इसको यहां पर। तो हमारे हिसाब से ये ऑप्शन चेन का डाटा अब एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि क्या एक्टिविटी है। तो देखिए आज की तो EXPIRY हो गई है, आज की EXPIRY थी 10 तारीख की, हम चलते हैं यहां पर 17 तारीख की EXPIRY के लिए। तो 17 तारीख की EXPIRY अगर हम देखें तो इन्होंने आज का जो की डाटा है 16,600 की जो कॉल है उसको देखते हैं। सबसे पहले 16,600 की कॉल में 50,000 के आसपास ओपन इंटरेस्ट पड़े हुए हैं यहाँ पर, तो ये अभी नियर टर्म का सबसे पहला रेजिस्टेंस रहेगा हमारे हिसाब से यहाँ पर। अगर वहीं पर हम पुट का डाटा देखें तो पुट पे 41,000 के ओपन इंटरेस्ट खुले हुए हैं, तो लग रहा है कि यहां से मार्केट थोड़ा सा नीचे की तरफ को जाने की कोशिश करेगा, जिस तरह से यूरोप एंड यूएस के मार्केट अभी काम कर रहे हैं। अब सपोर्ट क्या होगा? सपोर्ट हमारे हिसाब से 17,400 का एक की सपोर्ट है। ये क्यों कह रहे हैं समझिए इस बात को। अगर यहां पर ओपन इंटरेस्ट देखा जाए पुट में तो 43,000 के ओपन इंटरेस्ट है। तो सबसे पहला रेंज जो हमारा बन जा रहा है कल की ट्रेडिंग के लिए 17,600 से लेकर 17,400 के बीच में, ऊपर के लेवल पर आप शॉर्ट कर सकते हैं, नीचे के लेवल पर आप वहां पर लॉन्ग जा सकते हैं। ये एक स्ट्रेटजी होगी अगर यहां से बाउंस करेगा। बट अगर 17,400 का लेवल टूटता है तो फिर अगला सपोर्ट जो बनेगा वो हमारे हिसाब से 17,200 का रहेगा, क्योंकि वहां पर अगला दोनों में ज्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, 30,000 के ओपन इंटरेस्ट है। तो ये एक बात समझिए, अगर कल गैप के साथ खुलता है और 17,400 के नीचे रहता है तो एक छोटा सा बाउंस के लिए आप बाय कर सकते हैं। 15 मिनट का चार्ट पर जरूर देखिएगा, अगर 17,400 के नीचे है 15 मिनट के नीचे तो हो सकता है नीचे की तरफ हो जाए, वरना वहां से बाउंस बैक करे तो एक अच्छी रिकवरी आ सकती है मार्केट में कल आफ्टरनून में। ये चीज आपको थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा ऑप्शन चेन डाटा के माध्यम से। अब margin calls might get trigger, जैसा हम बता रहे हैं, अगर मार्केट फॉल करता है further, what smart players are doing, they have taken out the money from the table currently. फरवरी 11 को इंटरनेशनल मार्केट नेगेटिव बायस है, हिंदुस्तान में कोरोना के केसेस अभी बढ़ रहे हैं बट इतनी तेजी से नहीं बढ़ रहे हैं, वो थोड़ा सा नेगेटिव फैक्टर है। न्यूट्रल जोन कहेंगे आरएसआई के बेसिस पर। हमारी क्या पोजीशन है, हमारे पेड मेंबर्स को ये पोजीशन करंटली पता है। अगर हम बाइंग लेवल की बात करें, किसी भी स्टॉक का आपको बाइंग लेवल या सेलिंग लेवल जानना है तो हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं। 59 रुपीस के मंथली चार्जेस पर आपको सारी डिटेल यहां पर मिल जाएगी। Please consult your financial adviser, और अगर आपको हमारे साथ ट्रेनिंग कोर्स करने हैं तो मेल ड्रॉप कीजिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।